तो भाई लोगो आप लोग इसको जानते हैं हए लोग सोच रहेंगे इसे कोई नहीं जानता कुछ भाई जानती होंगे लेकिन जो हमारे मेवाद के नोजवान है वो सिर्फ मेवाद पे वॉल्गर कॉंटेंड देखना पसमें लेकिन जो रियल्टी में देखिनला एक चीज़ होते हैं उन्हें कोई नहीं देखता जिहां दोस्तों ये सक्ष हमारे मेवात का ही है और ये इस्ट्रिग्राम पर रील बनाता है इसके लिए जो हमारे घ्रम से रिलेटिड होता है परियादी से ज़्यादा मुस्लिमियोत को लगता है कि हमारा वक्त आएगा फजर के लिए खड़े होकर मज़ित तक नहीं जा सकते लेकिन हमारा वक्त आएगा या फिर जो अच्छा ही होती है उनके बारे में जैसे खुबसूरत हिंडुस्तान को इन कमल वालों ने तोड के रख डाला जो हमारे धरम बारे मुझा को गल्ब केता है उसके बारे में बना और आज हम इस वीडो का अंदर इसी के बारे में या फिर इसकी वीडो देखने वाले हैं ये कैसी वीडियो बनाता है चलिए साथ में मिलकर देखते हैं तो भाई लोगों फर्ष्ट वीडियो ये रही ना हिंदू बनेगा ना मुसल्मान बनेगा इनसान का बेटा है पहले तू इनसान बनेगा मजभब की गंदगी निकाल अपने सीनों से ना तू खत्रे में है ना मैं खत्रे में ये ख्याल बदल तब जाके तक कि रेट हिंदुस्तान बनेगा तो भाई लोगों आप लोगों ने वीड़ देगी है कुछ इसी तरह का कॉंटेंट बनाता है दोस्तु अगर आपको नहीं पता है ये लड़का हमारे हैं ताउरूगा जां दोस्तो इसका नाम साजिद अली है और इसका एक इस्टेग्राम पर आकाउंट है उसको जाकर आप सभी फॉलो कर लें तो नहीं तो आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्स में बिल जाएंगे इंशाल्ला आपको भी इसकी वीडियो जरूर पसंद आएंगे क्योंकि ये एक रियल कॉंटेंट बनाता है हमारे धरा में तो अगली वीडियो देखते हैं अगर हिंदू बनना है तो विवेक अनद बनो और मुसल्मान बनना है तो डोक्टर एपीजे अब्दुल कलाम बनो ये बात देश के नोज़वान के लिए देश तेरा है सोक से देश भक्त बनो अंदभक्त नी तो दोस्तों यहां पर एक बिल्कुल सच बात कहिए कि अगर देश का हिंदू बनना है तो विवेक अनद बनो अगर मुसल्मान बनना है तो डोक्टर एपीजे अब्दुल कलाम बनो इनसे कुछ सीखो कि एक का में क्या ताकत होती है नेक्स्ट वाले वेट करें तुम तो बक्राईद से भी नहीं समझे के हर जगा मर्द को ही कुर्बान होना होता है कमल के जैसे खूबसूरत हिंदुस्तान को इन कमल वालों ने तोड़ के रख डाला क्या बात कहिए या इस कमल के फूल जैसे देश को इस कमल वाले ने लूट के खा गया है यहां दोस्तों कि आप समझते हैं बीजेपी सरकार है जो भी कमल से वोट खड़ी करते हैं लेकिन बीजेपी ने पूरा देश परबाद कर गया और फिर पी तीसरी बार भी इसमत फूटी बीजेपी है नेक्श्ट अगर गुर्बान हो जाते उस रोज हजरत इसमाईल तो मुशलमान बड़े सोक से अपने बेटों की गुर्बानी देते मगर गोबर खाने वाले जाहिलों के ये बात बिलकुल समझ में नहीं आनी राइट वरो क्या जवाब दिया या इसके लिए लाइक कवटन जरू बनता है या बिलकुल सही बात है जो कि कुर्बानी के तोर पर हर को यही सोचता है जो कि हमारे हिंदु भाई होता है कि जानवरों की बली क्यों दी जाती है बली नहीं हम तो कुर्बानी कहेंगे तेजुआओं को क्यों कारते हैं भई हर धरम में अलग होता है मंदिर में दाना चुक कर चडिया मस्जिद में पानी पीती है मैंने सुना है राधा की चुनरी कोई सलमा बेगम सिलती है एक रफीता किसी महफिल में जो रगुपती राग उगाता था एक प्रेम चंदर जो बच्चों को इदगा सुना था मनीपूर में इतने बड़े हाथ से ना जाने कितने लोग मरें कितने लोगों के घर उजड़े रिसेंटली में हुआ ट्रैन एक्सिडेंट जिसमें तस लोग मरें और ना जाने कितने लोग खायल हुए लद्दाक का मामला भारत और चीन की सीमा का मामला और कश्मीर में हुए टेरिडिश्ट अटेक का मामला नीट का फेपर का लीक होना अगेरा वगेरा ना जाने कितने टॉपिक्स हैं इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट बात चरने के लिए लेकिन इन अंद भक्तों को सिर्फ मुसल्मानों के पीछे लगना है टरेंट चला रहे हैं कि मुसल्मानों से बक्रों को कैसे बचाए अरे याँ बल्दो एक दिन जिस दिन हिंदुस्तान को इतने सारे फायदे पहुँच रहे फिर तुम्हें उनसे इतनी मिर्ची लग रही है जार इस एक दिन में हिंदुस्तान की एकोनोमी को एक लाग करोड तक का सीधा सीधा फायदा पहुचता है वो भी डारिक्ट किसान भाईों को ये एक कैसे बरदास्त कर सकते हैं और पलस में लोगो को गरीब लोगो को जानेक्ष वाल देखता हैं, बिलकुर राइट बात के ये जो कुर्बानी में भकर हलाल के जाता है उनको शिर्फ मुनाफ़ा होता है वो हमारे हिंदु भाई होते हैं मुसल्मान भाई होते हैं कर दोदों की विक्रों को पालते हैं और फिर उनको सेहर ने जाकर सहल करते है इनको मुनाफफ सिरक्सान लोग उपता है जो कि इन बड़े लोगों से नीजाडा है च़िए नेक्श वाले ने उला हुए थिखार Ke objectives लिए उनक्ना वर्ट इतर्व कहें कि हमारा वक्त आएगा फजर के लिए खड़े होकर मस्जिद तक नहीं जा सकते लेकिन हमारा वक्त आएगा मस्जिद वीरान पड़ी हैं मगर हमारा वक्त आएगा घर में रखी कुरानों पर दूल चड़ रही है लेकिन हमारा वक्त आएगा ख़ी जायजा नहीं लेते हैं अपने इमान का, मगर हमारा वक्त आएगी। इस चीज़ पर गोर फिकर नहीं कि हमारे आने वाली नसल देगी दिन बाकि भी आने हैं। लेकिन हमारा वक्त आएगी। जा बात कही हैं, वाई साब। बिल्कुल वाइट बात हैं जो हमारे मुसलमान भाईए वो समय ही सोस्ते हैं कि हमारा फ्यूचर में 10-10 साल हमारा वक्त आनवाद जो कि हम ही राज करेंगे जैसको लेकिन नवाज कोई पास नहीं जाता है हम मिलाओं आप इनमें से के हम इनमें से के जो गरों में रखिये उन पर भूल जमिन हुए लेकिन पढ़े के कोई राईजी नहीं जो पुरान जानते हैं वो भी भूल चुके लेकिन हमारा वक्त आए केसा है तुबहें बता रहा था आपको यह कुछ इस तरह का कॉंटेंट बनाता है यह तो कुछ गिनी चुनी वीडियो जो की मैंने इसके पेज कर से उठाई है ऐसी पहुत सारी वीडियो जो की आप इसके पेज पर जाकर देख सकते हो इस्टेग्राम अठाउन पर जाकर देख सकते हो आपको पहुत सारी एस इम्यूर में देंगे लेकिन नेक्स वाल देख कर चला अस्सलाम आलेकुम साधिब जावसर पंच्वाइब आई पर जावसर आख करो आख के लाज़्यक पर जावसर पर हो है एक लाज्ट वाल वीडियो रहे हो उसको जो देखके जाना घिकन दर में लेगे मुझे को भी इनकों लेगे लेकिन क्या कर रहाए आप सब्सक्क्राइब करदेर चैनल पढ़िए मैं जो लेगे ही लेकिन जंगल कट रहा था और सारे पेड़ कुलहाडी को वोट दे रहे थे कि पेड़ों को लग रहा था कि कुलहाडी में लगी लगड़ी हमारे समाज की है सब्सक्राइब इस लाइन से क्या सीफ बिल्याद था यह पुलहाड़ी की कहाने थी यह प्रफिक्ट बैड़ी हैं और उम्मीद करता हूँ यह वीडियो पसंदा आए प्लीज लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो पर सब्सक्राब देए हम मिलें किसी नहीं वीडियो के साथ तब तक लिए असलाम आले हुए